और सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है पूरे चैप्टर में। अगर आ, देखा जाए, सबसे बोलते हैं ना कि सर इस पूरे चैप्टर के अंदर क्या इंपॉर्टेंट रहता है, तो वो अगर मैं आपको थोड़ा सा याद दिलाता हूँ, चलिए जब हमने चैप्टर, आज चैप्टर ये एंड ही है, अगर याद दिलाऊं कि सर हमने चैप्टर का जो जर्नी स्टार्ट किया था, इसके बाद हमने क्या क्या डिसाइड किया था, क्या क्या करेंगे। मैंने एक जगह सबसे पहले मैं लिखवाता जरूर हूँ ताकि आपको पता रहे। ये देखिए, अब यहाँ पे मैंने एक लमसम था, इंस्टॉलमेंट और एक sinking fund, इसी को बोलते हैं। कन्वर्जन भी हो गया और ओपन मार्केट भी हमने कर लिया। ओपन मार्केट में ओन debenture वाला जो पॉइंट था वो भी देख लिया, इंटरेस्ट इसी के अंदर इंक्लूड हो गया। तो अब इसके अंदर एक sinking fund, हालांकि अलग से नहीं लिखा मैंने, यहीं पे लिख दिया। तो आज करेंगे sinking fund, और ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट, एग्जाम में कई बार पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है ये आपका sinking fund. वैसे तो सारा का सारा सिलेबस ही इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन उसमें से भी बोलते हैं ना कि सर इसमें से भी कुछ सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो तो कौन सा हो, तो that is sinking fund. Exam में बहुत चांसेस बनते हैं आने के। अब ऐसा मत समझना कि सर पूरे debenture में से सिर्फ यही आएगा, इसी को करते हैं, बाकी सबको छोड़ो, ऐसा नहीं करना आपने, ठीक है ना। तो चलिए सर, हमने कुछ क्वेश्चंस तो किए थे, कन्वर्जन के क्वेश्चन होमवर्क दिए थे, याद होगा, तो होमवर्क के डिस्कशन बाद में करेंगे। पहले sinking fund होता क्या है, sinking fund क्यों बनाते हैं, उन सभी पे हम डिस्कशन कर लेते हैं। तो आज का टॉपिक है बेसिकली, अब हम debenture का इसका एक लेजर बना के सीखेंगे। लेजर, लेजर का मतलब हो गया, बहुत सिंपल सी बात है सर, अब हम ना अकाउंट बना के सीखने वाले हैं। कैसे सीखेंगे, यानी लेजर का मतलब क्या हो गया, हम सभी चीज को अब, जैसे आपने final account, depreciation account, machinery account, ये सब बना के सीखा था, अभी तक debenture में हमने जितना भी सीखा सारा का सारा जर्नल एंट्री बना के सीखा था, अब एक अकाउंट बना के सीखेंगे, ठीक है। अब जैसे ही हम debenture को रिडीम करते हैं तो इससे रिलेटेड बहुत सारी चीजें हमारे पास एक्टिवेट हो जाता है। जो हमने जर्नल एंट्री में देखा है उसी को मैं अलग अलग लिख देता हूं। सबसे पहला अगर हम रिडम्पशन करते हैं तो सबसे पहले हमें चिंता हो जाती है किसकी सर, सबसे पहले आप कंपैरिजन करो किसका, that is DRR, जिसको हमने शॉर्ट फॉर्म में डीआरआर लिखा है, इसका फुल फॉर्म क्या था, debenture redemption रिजर्व। इसी का एक एडवांस नाम समझ लो या बहुत प्रचलित नाम समझ लो जिसको बोलते हैं sinking fund. Sinking fund इसी का नाम है sinking fund. बहुत बच्चे ना सिर्फ sinking fund word से एकदम डरते हैं, और ये फैक्ट है, जो भी बच्चे जब भी कभी इस वीडियो को देखेंगे भी ना तो इस बात को समझिएगा, बहुत कॉलेज के अंदर और वैसे भी बच्चों के अंदर ना एक खौफ बना हुआ रहता है, जैसे कि शेयर कैपिटल में एक खौफ बना हुआ रहता है, प्रोराटा बेसिस मुश्किल होता है। सेम एज पूरे debenture Redemption चैप्टर में एक टॉपिक होता है जो बच्चों के अंदर खौफ होता है। तो मैं सिंपल सा बोलना चाहूं, अगर आप मुझे बता दो कि क्या आपको डीआरआर की गणित समझ में आती है कि हमें डीआरआर कितना बनाना है, अगर आपको डीआरआर का गणित समझ में आता है तो उसी को दूसरा नाम क्या कहा जाता है, एक तरीके से मॉडर्न नेम कह सकते हो, that is हमारा क्या होगा सर, sinking fund होगा। एक तो ये हमें चिंता खाता है। उसके बाद जैसे ही sinking fund बन जाता है हमारी दूसरी टेंशन हो जाती है सिंकिंग आपका डीआरआई। डीआरआई याद है, डीआरआई का नाम क्या है, debenture Redemption इन्वेस्टमेंट। एक तो इसके ऊपर सारी कैलकुलेशन करनी पड़ती है, वो उस टाइम पे हम जर्नल के फॉर्म में कर रहे थे, अब लेजर के फॉर्म में करेंगे इसी को। इसके बाद जैसे ही हो सकता है फिर हमें एक और टेंशन खा जाता है, इसका इंटरेस्ट की बात भी याद होगा आपको, था ना, तो इस इंटरेस्ट की भी बात करेंगे। और चौथा पॉइंट अभी नहीं देखा है इंटरेस्ट, वो इंटरेस्ट भी हम इसमें डिस्कशन करेंगे, किस पे, डीआरआई पे। इंटरेस्ट भी डिस्कशन करेंगे डीआरआई पे। डीआरआई पे भी हमें इंटरेस्ट मिलता है तो कैसे मिलता है उस पर भी देखेंगे। और पांचवा पॉइंट अगर मैं आपसे बोलूं तो पांचवा बैंक अकाउंट भी थोड़ा सा इसमें टच आ जाएगा, बैंक अकाउंट के बारे में भी देखेंगे। उसके बाद debenture इशू की तो एंट्री करते ही करते थे, तो पांचवे के बाद छठा पॉइंट एक आ सकता है हमारा debenture का। और उसके बाद debenture Redemption भी करते थे ना, तो एक आ जाएगा हमारा debenture होल्डर जिसे बोलते थे, याद है होल्डर du करते थे। तो करीबन करीबन ये सात ऐसे फैक्टर थे जो कि हमारे बनाए जाते थे किसमें सर, जर्नल एंट्री के फॉर्म में देखते थे। सर हमने डीआरआर बनाया, हमने डीआरआई बनाया, हमने इंटरेस्ट की भी एंट्री करा, हमने Redemption भी करा, du भी करा और पेमेंट भी करा। एक सिक्योरिटी प्रीमियम वाला और पंगा था जिसको कि अभी मैं यहाँ पे कंसिडर नहीं कर रहा। तो इसी तरीके से हमारे इस चैप्टर के अंदर हम अकाउंट को जर्नल फॉर्मेट में ना करके हम एक लेजर फॉर्मेट में करेंगे तो हमें इतने अकाउंट्स बनाने पड़ सकते हैं। लेकिन जर्नल का थोड़ा सा कंसेप्ट जो है वही यहाँ पोस्टिंग हो जाता है। लेकिन कई बार हमें ऐसा लगता है कि जर्नल और लेजर में बच्चों का परसेप्शन होता है कि लेजर का एक फॉर्मेट पता चल जाए कि इधर डेबिट में ये आएगा, क्रेडिट में ये आएगा, तो वो उनके लिए थोड़ा सा ज्यादा इजी रहता है। तो हम जो क्वेश्चंस करेंगे वो इसी के अकॉर्डिंग करने वाले हैं, ठीक है ना। पूरा मैं लेजर का बताऊंगा, उसके अकॉर्डिंग करेंगे। तो पहले कॉन्सेप्ट समझ लो, जो चीजें हमने जर्नल करी है उसी को हम अब किसमें कन्वर्ट करने जा रहे हैं, लेजर में। लेकिन मैं उसका लेजर स्टेप बाय स्टेप ना करा के एक सिस्टमेटिक तरीके से समझा दूंगा जिसमें आपको समझ में आ जाएगा और बाद में आप उसको स्टेप बाय स्टेप कंपैरिजन कर लोगे तो बड़े अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। अब सर सबसे पहले हम बात करते हैं सर sinking fund का क्या फंडा होता है, क्यों बनाया जाता है डीआरआर अकाउंट। अभी तक हमने ना डीआरआर अकाउंट का क्यों बनाया जाता है इसके ऊपर बात ही नहीं किया, क्योंकि मैंने कहा जब आएंगे तो बनाएंगे हम उसको, ठीक है। मान लो।
और sir D R D R R और डी आर आई क्यों बनाया जाता है? ये मान लेते हैं कि ये मेरा बैंक है, ठीक है, ये मेरा बैंक है, ध्यान से समझना, और मैंने यहाँ पे फंड निकाला। फंड, फंड का मतलब हमारा ये सपोज करो डीआरआर, ठीक है। इससे पहले एक और हम आ, बना लेते हैं, दैट इज ये हमारा प्रॉफिट है, ये हमारा प्रॉफिट है, ठीक है। मैं लेके चल लेता हूं सर 2010, 2011, 2012, 2013, बस चार साल इनफ है सीखने के लिए हमें। और ये मैं पूरा का पूरा एक लाइन भी बना देता हूं सो that आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि भैया है क्या पंगा असली में। चलिए अलग अलग कलर से कर देते हैं, समझ में आ जाएगा आपको बहुत इजीली। ये लास्ट का तो है ही है। अब सबसे पहले मान लेते हैं, अब सपोज करो मैंने ये माना कि 2010 में मैंने एक लाख रुपए कमाया, और आपको अच्छे से पता है कि डीआरआर आप मिनिमम कितने परसेंट बनाते हो, 10%, और मैक्सिमम कितने बनाते हो, मैक्सिमम कितना हो सकता है, 50 नहीं, नो लिमिट, नो लिमिट, सेबी के हिसाब से मैक्सिमम का कभी कोई लिमिट ही नहीं है। तो मैं इस क्वेश्चन को, इस एग्जांपल को जो समझाऊंगा वो मैं मैक्सिमम मान के समझाऊंगा कि हमारी इच्छा ये है कि हम 100% डीआरआर बनाएं। तो अब मान लो मेरे पास debenture जो है, सपोज करो वो जो debenture है मेरे पास, ये मान लेते हैं कि मेरे पास एक या 10 लाख रुपए का debenture को रिडीम करना है विदाउट प्रीमियम। हमें 10 लाख रुपए का debenture को रिडीम करना है। पहले साल का मेरा प्रॉफिट मान लेते हैं कि 20 लाख रुपए है। पहले साल का मेरा प्रॉफिट 2010 का मान लेते हैं 20 लाख रुपए का है, ठीक है। अब 20 लाख का प्रॉफिट है तो मैं पूरा का पूरा प्रॉफिट खुद नहीं बांटूंगा, ये प्रॉफिट तो ऑनर का हो गया, ऑनर का। अब ऑनर अपने घर ले जाए इस प्रॉफिट को या कुछ भी करे, लेकिन लॉ कहता है भाई तुम जब घर ले जाओगे तो जब आपको debenture होल्डर को पेमेंट करने का टाइम आएगा, क्योंकि आपका पर्पस दो तरीके से हो सकता है, तीन तरीके होते हैं debenture होल्डर का पेमेंट करने का, या तो हम उसको प्रॉफिट में से दे दें, या फिर हम कहां से दें कैपिटल में, या फिर हम ना प्रॉफिट ना कैपिटल कन्वर्जन कर दें, टेंशन खत्म। तो अब यहाँ पे प्रॉफिट में से देंगे तो प्रॉफिट में देने का मतलब आपके पास लास्ट में कोई एसेट्स बेचने के लिए है नहीं, तो लास्ट में इकट्ठा पैसे कैसे निकालोगे? ऐसा थोड़ी है जो आपके मान लेते हैं कि यहाँ पे प्रॉफिट मान लो 25 लाख का हुआ, यहाँ पे प्रॉफिट हमारा मान लेते हैं कि 25 लाख का हुआ, यहाँ पे प्रॉफिट हमारा मान लेते हैं 20 लाख का हुआ, ये प्रॉफिट हुआ हर साल में। अब ऐसा थोड़ी ना कर सकते हैं कि इस साल 20 लाख का प्रॉफिट हुआ उठा के सीधा debenture होल्डर को दे दो 10 लाख रुपए, या मान लो इस साल 8 लाख का प्रॉफिट हुआ तो कहां से पेमेंट करोगे debenture होल्डर का? तो रूल ये कहता है कि आपका जब प्रॉफिट होता है तो हर साल ना उस प्रॉफिट में से थोड़ा थोड़ा सा अमाउंट आप जमा कर लो और उस पैसे को कहां रख लो आप, डीआरआर में रख लो, थोड़ा थोड़ा पैसा आपको रखना है।
तो थोड़ा थोड़ा कितना पैसा रखना है वो अपने हिसाब से देख लो, जो कि पूरा ओवरऑल हंड्रेड परसेंट के बराबर बन जाए। वो कहता है रूल, यानी बिल्कुल सेम जैसे मान लो आपको एमबीए करना है, कैट के एग्जाम की तैयारी करोगे और एमबीए के अंदर अगर आप आईआईएम से वगैरह से या कैट एग्जाम क्लियर करके एमबीए करते हो तो 20 से 25 लाख रुपए का खर्चा आएगा और 20 से 25 लाख रुपए ग्रेजुएशन के बाद आपका एमबीए में लगना है। तो आप जैसे ही ग्रेजुएशन कंप्लीट करोगे तो क्या डायरेक्ट एमबीए के अंदर घुस जाओगे? तो आपके पापा के पास, मम्मी के पास, आपके पेरेंट्स के पास इतने पैसे तो होंगे नहीं कि 25 लाख दे दे। तो अगर आपका सपना होगा एमबीए का या पेरेंट्स ने भी सोचा होगा एमबीए का और आप बहुत अच्छे से सारी चीजें पढ़ भी रहे हो, तो उन्होंने मान के चलो आपका टेंथ क्लास या फिफ्थ क्लास से ही पैसे थोड़े जोड़ने चालू कर दिए होंगे या फर्स्ट क्लास से भी जोड़ने चालू कर दिए होंगे कि फर्स्ट के बाद जैसे ही बच्चा मेरा जाएगा सीधा पंद्रह साल, क्योंकि पंद्रह साल बाद ग्रेजुएशन होती है ना, पहले से पढ़ोगे तो बारह और तीन पंद्रह, तो पंद्रह साल बाद उसे पच्चीस लाख रुपए की जरूरत पड़ेगी, तो इससे कितने कितने पैसे हम जमा करें जो हो जाए। तो उन्होंने कोई कमेटी खोल ली, उन्होंने कोई बैंक में रेकरिंग डिपॉजिट कर लिया, बैंक में इंश्योरेंस करवा लिया, एलआईसी करवा लिया कि हर एलआईसी वाले ने बोला कि भैया आपको 25 लाख की जरूरत है, आप लाख रुपए महीना भर दो, हम 25 लाख करके दे देंगे, ऐसा ही होगा। तो वहां पे एक ऑब्जर्वेशन जरूर देखना, अभी मैं उस पर फिर दोबारा आऊंगा, कम टू द पॉइंट. यानी आपके पेरेंट्स नॉट रेडी टू कि आप ग्रेजुएशन कंप्लीट करते और सो के उठे और बोले पापा 25 लाख रुपए लाओ एमबीए करने जा रहे हैं हम, तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता ना। वो तो बोलेंगे भाई ऐसे थोड़ी होगा, ये ये स्मॉल अमाउंट तो है नहीं कि जो कि आप बताओगे। तो पेरेंट्स की तरीके से कंपनी भी ऐसा नहीं कर सकती कि भाई debenture होल्डर आया साल के एंड में ले भाई पैसे। तो लॉ कहता है कि भैया तुम्हारा 20 लाख में से कुछ भी अमाउंट मान लेते हैं कि मैंने यहां से सपोज करो मैं एक क्राइटेरिया लेता हूं कि मैं 10% हमेशा एक जगह रख लूंगा। 10% का मतलब कितना रख लिया मैंने, 2 लाख। यहां पे मैं कितना रख लूंगा, 2.5 लाख, अगर 25 लाख है। यहां पे क्या रख लूंगा, 2.5 लाख रख लूंगा। तो 5 2 7 मान लेते हैं कि यहाँ का प्रॉफिट 30 लाख है, तो यहाँ पे कितना रख लूंगा मैं, 3 लाख रख लूंगा। तो अगर मैं सारे के सारे पैसे इकट्ठा करूं तो मेरे पास टोटल पैसे डीआरआर में कितने हो गए, 10 लाख हो गए। और यहाँ पे मेरा फंड जो हमें debenture को पेमेंट करना भी था, कितना करना था, 10 लाख रुपए। तो क्या हमारे पास डीआरआर के अंदर 10 लाख अवेलेबल है? लेकिन मैंने हर साल में इतने पैसे निकाले कि मेरे कितने हो गए, 10 लाख। लेकिन यहाँ पे आप सिंपल सी बात करना कि ये मेरी समझदारी है या फिर नहीं है। आपके पेरेंट्स क्या करेंगे, आपको अगर 10 लाख रुपए की जरूरत है ना, तो उन्होंने एलआईसी कराया और 15 साल बाद जरूरत है तो एलआईसी वालों ने बोला कि भैया 15 साल बाद आपको अगर 25 लाख रुपए चाहिए तो अगर मैं ढाई पच्चीस लाख को अगर मैं 15 से डिवाइड करूं तो हर साल का मतलब 1,70,000 बन रहा है। तो क्या आपके पेरेंट्स हर साल 1,70,000 रुपए एलआईसी वालों को देंगे, फिर एलआईसी वाले आपके पैसे ही वापस कर देगा, तो आपके पेरेंट्स बोलेंगे तेरे को क्यों दे भाई, हम अपने बैंक में रख लेंगे। आप वहां पे क्या डिजायर करोगे कि भैया अगर मेरे एक लाख सत्तर हजार रुपए रखूं पंद्रह साल तो मेरे पच्चीस लाख होंगे, तो अगर कोई ऐसा मेरे पास आ जाए जो बोले कि भैया तुम एक लाख रुपए रखो और हम तुम्हें पंद्रह साल बाद पच्चीस लाख दे देंगे और जो तुम्हारे ये सत्तर सत्तर हजार है वो ब्याज वगैरह में एडजस्टमेंट हो जाएगा। एलआईसी वाले ऐसे ही करते हैं, आपको बोलेंगे पचास पचास हजार रुपए आप दस साल रखो और दस साल के बाद आपके कितने बनते हैं, पांच लाख। वो पांच नहीं बोलेंगे, बोलेंगे आपको तेरह लाख रुपए मिलेगा। आप गणित लगाओगे पांच लाख पांच के तेरह, ठीक है भाई मेरा कर दे एलआईसी। इस तरीके से चलता है सिनेरियो। आपने पैसे निकाल के यहां रख लिए और आप सिर्फ डीआरआर फंड के अंदर लेके बैठे हो, तो इसका मतलब तो सर आपका आपकी अकाउंटिंग खराब है। यहाँ पे क्यों खराब है सर अकाउंटिंग? दस लाख थे दस लाख ही रहे। अगर आप इस पैसे को क्या करते, इस पैसे को आप बैंक में ना ले जाके इस पैसे को आप क्या करते, आ, मान लेते हैं इन्वेस्टमेंट कर देते हैं। इस पैसे को क्या कर देते, इन्वेस्टमेंट। तो कौन कौन बच्चा बताएगा कि अगर मैं दो लाख रुपए यहाँ पे इन्वेस्ट करूं या अगर दो लाख रुपए यहाँ पे इन्वेस्ट करूं तो क्या मुझे, और ये ढाई लाख रुपए यहाँ पे इन्वेस्ट करूं, मैं सारा का सारा इन्वेस्टमेंट कर रहा हूं, और ये ढाई लाख रुपए मैं यहाँ पे इन्वेस्ट करूं और ये तीन लाख रुपए मैं यहाँ पे इन्वेस्ट करूं, तो इन्वेस्ट करने के बाद ये दस लाख का इन्वेस्टमेंट है, तो क्या मेरे पास टोटल के टोटल दस लाख ही मिलेंगे मुझे चार साल बाद या उससे ज्यादा मिलने वाला है? तो ऑब्वियस सी बात है कि भैया आप अगर ऐसे इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपको कितना मिलेगा सर, दस लाख से ज्यादा। लेकिन हम तो अकाउंटेंट हैं, हम तो इस तरीके से टेक्निक फॉलो करेंगे कि भैया इतना पैसा रखो कि यहां पे हमें दस लाख ही टोटल होना चाहिए विद ब्याज, विद इंटरेस्ट। तो यानी अगर आप ऐसे करके निकालोगे और ऐसे रख लोगे, ये तो सिंपल कोई भी कर लेगा, तो फिर आपने अकाउंट्स क्यों सीखी, आपने इतने सारा नॉलेज क्यों लिया अकाउंटिंग का? तो ये अगर ऐसे करके करोगे तो आपका मान लो लास्ट में फंड आ जाता है पंद्रह लाख, लास्ट में फंड कितना बन गया, सबको मल्टीप्लाई करके ब्याज कंपाउंडिंग करके कितना बन गया, पंद्रह लाख या ग्यारह लाख ही बन गया। और आप debenture होल्डर को दोगे दस लाख, तो शेयर होल्डर पूछेगा नहीं क्या आपसे कि भाई तेरे को debenture होल्डर को देना था दस लाख, तू ग्यारह लाख रुपए क्यों इकट्ठा करके बैठा है, एक लाख रुपए क्यों फंड का हमारा इन्वेस्टमेंट बेकार कर रहा है? तो हमें शेयर होल्डर मालिक को बताने के सर देखो debenture होल्डर को हमें दस लाख देना है, तो हम यहां से दो लाख रुपए ना निकाले, सपोज करो कि हम यहां से कुछ कम अमाउंट निकालेंगे, समझ रहे हो बात को, क्योंकि दो लाख तो आगे चल के ज्यादा बनेगा। मान लेते हैं कि हमने निकाला एक लाख पचास हजार और फिर उसको इन्वेस्टमेंट किया एक लाख पचास हजार को, और वो फिर बन जाएगा कितने के बराबर, इन्वेस्टमेंट में ब्याज जोड़ने के बाद कितना बन जाएगा, दो लाख। यानी जितना इन्वेस्टमेंट करें वो बन जाए। अब चैलेंज यहां पे यही आ गया कि सर वो कौन सा अमाउंट होगा जिसको इन्वेस्टमेंट करने के बाद हमें दस लाख रुपए बन जाएगा। दूसरा क्या फैक्टर करेगा कि आपको पता चले कि हर बार इन्वेस्टमेंट कैसे करें, क्योंकि यहां पे चैलेंज यही है कि इन सब में ब्याज जुड़ जुड़ के जुड़ जुड़ के जुड़ जुड़ के जुड़ जुड़ के, यानी ब्याज जुड़ने के बाद ब्याज जुड़ने के बाद कितना टोटल होना चाहिए, तो यहाँ से कितना अमाउंट निकाले कि उसमें कितना ब्याज जुड़े कि ये दस लाख हो जाए। तो इसके लिए आपको एग्जामिनर एक होता है हमारा present value factor, PV factor, जिसको हम इंटरेस्ट एक तरीके से बोल दो, इन्फ्लेशन बोल दो, इंटरेस्ट। तो आपको एग्जामिनर एक पॉइंट देगा कि भैया आज अगर तू एक रुपए रखेगा तो उसका फ्यूचर वैल्यू क्या होगा, कितना इंटरेस्ट मिलेगा, उसी के हिसाब से तुझे हर साल जमा करना होगा, जिसपे ब्याज लगने के बाद तेरा टोटल वैल्यू कितना हो जाएगा, दस लाख। हाँ, दस लाख से थोड़े बहुत ऊपर नीचे हो भी सकते और नहीं भी हो सकते, दोनों सिनेरियो रहेगा। तो sinking fund बनाने का, sinking fund बनाने का अब, अब आपको समझ में आ रहा होगा कि सर डीआरआई क्यों बनाते हैं, क्योंकि आपने पैसे प्रॉफिट से निकाला और कहां डाला, डीआरआर में, और डीआरआर के पैसे अपने पास रख के कोई फायदा नहीं है, उसको कहां ले गए, डीआरआई में। और डीआरआई में रखने का क्यों पर्पस क्या है, ताकि आपको उसमें इंटरेस्ट मिलके इकट्ठा पैसे मिल जाए। ये क्या हुआ, कुछ थोड़ा सा एरर आया था, एकदम सर्वर डाउन हुआ था स्टूडेंट, होपफुली आपको क्लियर होगा। और कुछ अलग से कोर्सेज में भी लग गया, ये सिर्फ कॉर्पोरेट की क्लास है, तो जो बच्चे बाद में भी देखें इस वीडियो को, ये sinking fund का टॉपिक चल रहा था, बीच में से ब्रेक हुआ है, तो पिछला टॉपिक देख के इसको बाकी मैं कंटेंट के अंदर ऐड करके डाल दूंगा मैं, ठीक है। तो चलिए, तो मैं क्या बता रहा था सर, मैं बता रहा था कि हमारा सिंकिंग पहले, सबसे पहले हमें ये समझना है कि सर डीआरआर क्यों बना रहे हैं, उसके बाद डीआरआर जब बनाए तो फिर डीआरआई क्यों, हम डीआरआई में क्या कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। और सर इंटरेस्ट जो मिलेगा वो इंटरेस्ट किस पे मिलता है सर, जो हमारा ये हमें जो इन्वेस्टमेंट करना है, अब ध्यान से और सुनना, हमारा पता है फ्लो क्या होना चाहिए। हम अगर अच्छे अकाउंटेंट की बात करें तो हमने डीआरआर बनाया, फ्लो समझना, डीआरआर बनाया मान लो पांच हजार, इस पांच हजार को हमने कहां डाला, डीआरआई में। कितने डल गए ये, पांच हजार, ये डला स्टार्टिंग में, ठीक है। अब जैसे ही एंड होगा, अब सबसे पहले ध्यान देना डीआरआर जो बनता है ना, एक चीज और ध्यान देने वाली है, जो डीआरआर बनाओगे आप कब बनाओगे, साल के शुरू में बनाओगे, एंड में, तो मैक्सिमम केस के अंदर एंड में बनेगा। क्यों, रीजन क्यों, प्रॉफिट आएगा तभी तो बनाओगे, और प्रॉफिट कब कैलकुलेट होगा, साल के एंड में होगा। आपने डीआरआर बनाया और डीआरआई में डाल दिया। अब जैसे ही आपका सेकंड ईयर स्टार्ट हुआ, फर्स्ट ईयर तो छोड़ दो, सेकंड ईयर में क्या होगा, आपको इस पे इंटरेस्ट मिलेगा, मिलेगा या नहीं मिलेगा? वो इंटरेस्ट क्या करोगे, और आपको अब पांच हजार रुपए, अब जो सेकंड इन्वेस्टमेंट होगी आपकी वो सिर्फ और सिर्फ पांच हजार रुपए नहीं होगी, क्योंकि हर साल आपने सोचा कि हम पांच पांच हजार रुपए करेंगे, लेकिन अब जो सेकंड इन्वेस्टमेंट होगी पांच हजार प्लस मान लेते हैं कि तीन सौ रुपए ब्याज मिले, तो सेकंड इन्वेस्टमेंट होगी पांच हजार और प्लस ये तीन सौ, मतलब कि आपका पांच हजार आपने डीआरआर बनाया, बना लिया डीआरआर। अब दूसरे साल में आप फिर से इन्वेस्टमेंट करने जाओगे तो पांच हजार रुपए ये वाले तो इन्वेस्टमेंट करोगे ही करोगे, और जो पिछले का एक साल का ब्याज मिला था वो भी तो इन्वेस्टमेंट कर दोगे तीन सौ रुपए।
यानी आपने क्या करना है, उस इंटरेस्ट को भी तो इन्वेस्टमेंट करना है कंपाउंड करने के लिए। अब तीसरे साल फिर से आप कितना इन्वेस्टमेंट करोगे सर, तीन पांच हजार रुपए। और पांच हजार जब आप इन्वेस्टमेंट करने जाओगे ये पांच हजार रुपए, तो अब जो ब्याज होगा आपका, वो ब्याज जो पहले देखो यहाँ पे तो आपको पांच हजार पे इंटरेस्ट मिला था, जो अब इंटरेस्ट मिलेगा वो आपको मिलेगा पता है किस पे, पांच हजार, पांच हजार यानी पांच दस हजार तीन सौ पे ब्याज मिलेगा। That is मान लो आपका ब्याज हो गया अब छह सौ रुपए सपोज करो, छह सौ से भी ज्यादा होगा इनफैक्ट। तो अब जो अगला इन्वेस्टमेंट जाएगा वो कितना जाएगा, पांच हजार छह सौ के बराबर चला जाएगा, ठीक है ना। तो यानी सीक्वेंस तो यही चलना चाहिए, हमने इन्वेस्टमेंट निकाला, इन्वेस्टमेंट किया, इन्वेस्टमेंट से जो ब्याज आया वो और जो नए वाला इन्वेस्टमेंट है दोनों मिला के री इन्वेस्टमेंट कर देना। फिर जो टोटल इन्वेस्टमेंट से इंटरेस्ट आया वो और जो दोबारा हमने पैसे निकाले उन दोनों को मिला के क्या कर देना है, री इन्वेस्टमेंट कर देना है। यही प्रोसीजर हमारा पूरा का पूरा चलने वाला है। अब जब हम प्रैक्टिकल करेंगे ना तो और ज्यादा क्लियर हो जाएगा। हमारे सामने एक क्वेश्चन दे रखा है, इस क्वेश्चन के अंदर आपको कुछ एक अकाउंट, सारे अकाउंट तो नहीं लेकिन जितने अकाउंट मैक्सिमम बन सकते हैं उसको देखेंगे और होगा तो अगर भले ही एक ही क्वेश्चन हो मेरे से आज और हम एक ही क्वेश्चन करें, लेकिन जब तक आपको बेसिक्स चीजें पता नहीं चलेगी तो sinking fund में दिक्कत ही रहती है। एक क्लास जाता है इसके अंदर आपको बेसिक फंडा समझ में आता है कि एंट्री इधर से इधर घूमना है, फिर आपके लिए बहुत ईजी हो जाती है सारी चीजें। दोबारा से बता दो कंपोनेंट्स बाद सो अभी क्वेश्चंस देखना, फिर सेवन कॉम्पोनेंट्स लिखवाया जस्ट, उसके बाद सेवन क्या लिखवाया था मैंने, मैं अभी दोबारा देखना। तो सबसे पहले क्वेश्चन में क्या कहता है, एक कंपनी ने इशू किए हैं, यानी कंपनी ने जो इशू किया है, मैं इसे मिटा दूंगा, पहले मैं आपके लिए लिख रहा हूं सिर्फ कि भैया एट परसेंट debenture है और दस हजार और एक सौ का है, इसका मतलब भैया दस लाख रुपए का debenture कंपनी ने इशू कर दिए। फर्स्ट जैन टू थाउजेंड ट्वेल्व, आपके बुक में डेट गलत अलग अलग हो सकता है तो उसके हिसाब से, क्योंकि पुराने क्वेश्चंस लगे हैं। रिडीम करना है हमें दो हज़ार पंद्रह में, यानी कब करना है सर, इकतीस बारह दो हजार पंद्रह। तो आप अगर बारह से पंद्रह काउंट करो तो कितने साल, चार साल, बारह तेरह चौदह और पंद्रह, तो कितने साल हो गए यहाँ पे? आप बारह और तीन पंद्रह मत करो, चार साल हो गए, पूरे पूरे काउंट करो ना, ठीक है ना, चार साल हो गए, यानी चार साल बाद इसके पैसे को क्या कर देना है, वापस कर देना है। कहता है the outside investment, बोलता है the company decide invest money outside business provide to the fund redemption. और कंपनी ने फैसला लिया जो भी हम पैसा निकालेंगे प्रॉफिट में उसको हम आउटसाइड इन्वेस्टमेंट करेंगे। और आउटसाइड कहां इन्वेस्टमेंट करेंगे, जहां भी इन्वेस्टमेंट करेंगे वहां हमें पांच परसेंट का क्या मिलता रहेगा, हर बार ब्याज मिलेगा। और कब ब्याज मिलेगा, last day of each year, यानी इकतीस मार्च को ब्याज मिलेगा हमें।
ठीक है ना। अगर बोलता कि भैया ये 1 अप्रैल को ब्याज मिलेगा तो हमें अगले साल इन्वेस्टमेंट कर पाते हैं, तो लास्ट में ब्याज मिलेगा। और 31 दिसंबर 2015 को कंपनी सोल्ड इन्वेस्टमेंट इतने का बेच देगा इन्वेस्टमेंट, यानी धीरे धीरे जितना भी जमा हुआ हो, 7 लाख हुआ हो, 6 लाख हुआ, उसको कितने में बेच देगा वो, 7,25,000। और ऐसा नहीं है कि कंपनी के साथ हमेशा ही एक्स्ट्रा फायदा होता है, कभी-कभी लॉस भी हो जाता है। And redeem the 8% debenture sinking fund value, और कहता है कि आज की जो 1 रुपए की वैल्यू है वो 5% इंटरेस्ट के हिसाब से 4 साल बाद 1 रुपए की वैल्यू ये होने वाली है। इसका मतलब क्या है सर, 1 रुपए की वैल्यू फ्यूचर में हमेशा कम होगी। सर ये कैसे निकाला गया है, यहाँ पे 5% का ऐसा कोई लॉजिक नहीं, आगे जब एफएम में पढ़ोगे तो वहां पे ये वैल्यू निकालना सिखाया जाएगा, फाइनेंशियल मैनेजमेंट semester 3 में पढ़ोगे तो सिखाया जाएगा। ये हुआ क्या है सर, कहने का मतलब है भैया आपको पेमेंट करना है कितना, 10 लाख। सबसे बड़ी समस्या यह है कि कितना कितना हर साल जमा करे कि हमें कितना मिल जाए, 4 साल बाद कितने रुपए मिल जाए, 10 लाख मिल जाए, 10 लाख से एक्स्ट्रा भी नहीं होना चाहिए। तो उन्होंने कहा कि भैया तुम ऐसा करो, इसको 0.23012 कर दो मल्टीप्लाई, तो आपको एक साल की ईएमआई पता चल जाएगी। तो 10 लाख इंटू 0.23012, यानी ईएमआई आ गई इसकी 230 120, यानी हर साल आपको इन्वेस्टमेंट कितना करना है, 2,30,120। कहां से करना है पैसा, सरप्लस से निकालना है, अपने प्रॉफिट एंड लॉस से निकालना है, स्टेटमेंट प्रॉफिट में से निकालना है। हर साल ये पैसे निकालोगे और कहां भेज दोगे, इन्वेस्टमेंट में, और इन्वेस्टमेंट से फिर ब्याज मिलेगा और फिर ये जोड़ के हर साल भेजते जाओगे। यही कहानी चलने वाली है। बोलता है चलो आप कुछ अकाउंट बना के दिखाओ मुझे, एक तो debenture अकाउंट बना के दिखाओ, ओके सर। एक sinking fund बना के दिखाओ, sinking fund का मतलब कौन सा अकाउंट बोल रहा है ये, डीआरआर बना के दिखाओ, sinking fund इन्वेस्टमेंट बना के दिखाओ। तीन छोटे छोटे से अकाउंट बोले गए हैं बनाने के लिए जो हम यहाँ पे बनाएंगे। लेकिन कितने सालों का बनेगा सर, 4 सालों का तीनों अकाउंट को हमें प्रिपेयर करना होगा, ठीक है ना, 4 सालों को हमें प्रिपेयर करना होगा। आ, सर बीच में है सर, डिस्कनेक्ट हो गई थी क्लास स्टार्ट में। हाँ कोई दिक्कत नहीं है, मैं दोबारा मिल जाएगा आपको ये, मैं समझाऊंगा क्वेश्चन को उसी के अकॉर्डिंग लेके चलूंगा कि आपको दिक्कत ना हो। और क्वेश्चंस में मैं पूछूंगा आपसे कि अगर कोई दिक्कत हुई हो, क्लास डिस्कनेक्ट हो गई हो, तो मैं वहीं पर रुक के दोबारा समझाऊंगा, बस आप समझते जाइए। ये मैंने एक समरी बनाया। सर हमें अकाउंट बनाना है, लेजर का फॉर्मेट जो आपने सीखा है बचपन में वही लेजर का फॉर्मेट बनाना है, ठीक है ना। तो थोड़े बड़े बड़े अकाउंट है तो इसलिए मैं थोड़े ज्यादा ज्यादा जगह यूज करने वाला हूँ। यहाँ पे मैं बना लेता हूँ एक बड़ा थोड़ा खुला खुला अकाउंट बनाना चाहता हूँ मैं। यहाँ पे मैं यूज कर लेता हूँ सर एक debenture. कितने अकाउंट बोले हैं इसने, 3 बोले ना, तो इधर बना लेते हैं इस पेज पे सिर्फ debenture. दूसरे पेज पे चलेंगे और वहां पे हम बना लेंगे कौन सा अकाउंट, sinking fund बना लेंगे, ठीक है ना। दो अकाउंट बना लेंगे, एक डी आर sinking fund और एक डी आर।
ठीक है, ये ऐसे लिखा रहने देते हैं, इसका नाम दे देते हैं सर debenture. पहला कौन सा था? Eight percent debenture account, eight percent debenture account. यहां पे तारीख, यहां पे पर्टिकुलर, यहां पे अमाउंट, एक डेट रह गया यहाँ पे लेना, एक और डेट आएगा ना, किस साइड आएगा सर डेट? सर इस साइड आएगा डेट एक, फिर से डेट, पर्टिकुलर, अमाउंट। ठीक है, ये रह गया हमारा। यहां तक सभी को क्लियर है एकदम? क्या बात चल रहा है यहाँ पे समझ में आया? एक अकाउंट बना लिया। अब मैं कुछ कुछ बातें पूछूंगा आगे क्वेश्चंस में जाने से पहले। आप बताओ debenture लाइबिलिटी होता है या एसेट्स होता है? लाइबिलिटी होता है। तो debenture का बैलेंस कहाँ से शुरू होना चाहिए, टू से या बाय से? लाइबिलिटी है तो कहाँ से स्टार्ट होगा? बाय से। इतना आपको क्लियर होना चाहिए, ठीक है ना। चलो अगले पॉइंट पे चलते हैं। सर इसी को कॉपी कर लो। ओके, इसी को कॉपी कर लेते हैं। चलो इसके अगले पेज पे चलते हैं सर। एक अकाउंट ये और एक और सेम इसके पैरेलल एक और अकाउंट बना लेते हैं, ठीक है सर। इसका क्या नाम दोगे इस अकाउंट का? एक बना लेंगे हम sinking fund अकाउंट। हर किसी को विजुअल होना चाहिए, थोड़ा साइज स्मॉल कर देते हैं। और ये कौन सा होगा? इन्वेस्टमेंट अकाउंट। कौन सा अकाउंट होगा ये? इन्वेस्टमेंट, जिसको डीआरआई भी बोल देते हैं आज के टाइम में लेटेस्ट। बाकी ये इन्वेस्टमेंट अकाउंट, ठीक है ना। ये हो गया इन्वेस्टमेंट अकाउंट। अब बताओ इन्वेस्टमेंट अकाउंट क्या होता है? एसेट्स होगा कंपनी के लिए, लाइबिलिटी, तो किधर से स्टार्ट होगा वो? Debit side. और रिजर्व बताओ डीआरआर क्या होता है? एसेट्स में जाता है लाइबिलिटी में? लाइबिलिटी साइड में जाता है। प्रॉफिट वगैरह वो किधर से स्टार्ट होगा हमारा? बाय से स्टार्ट होगा, ठीक है। चलिए सबसे पहले debenture जैसे इशू किया, debenture इशू करने की जनरल एंट्री बताइए कब करेंगे? हमने एक जनवरी को खरीदा है तो एक एक को करेंगे ना, एक एक दो हजार बारह को जनरल एंट्री करेंगे। क्या एंट्री करेंगे? अब debenture एप्लीकेशन छोड़ दीजिए, सीधा एंट्री डायरेक्ट करेंगे हम, bank to eight percent debenture. Finally तो ये होगा ना। अब अगर इसकी हम पोस्टिंग करने जाए debenture में, तो debenture में जाके क्या लिखना है हमें और किस डेट पे लिखना है, डेट भी बताना है आपको। डेट बताओ कौन सा डेट होगा? एक एक बारह। क्या लिखेंगे? बाय।
बैंक। अगर आपने डायरेक्ट एंट्री सोचा है मन में तो बाय लिखोगे बैंक। अगर आप अपने मन में डायरेक्ट नहीं सोच रहे, वो वाली एंट्री सोच रहे हो, कौन से, debenture bank to debenture application और debenture एप्लीकेशन टू आपका टेन परसेंट debenture, तो यहाँ पे बैंक की जगह पे क्या आ जाएगा, debenture एप्लीकेशन आ जाएगा। दोनों ही आपके सही माने जाएंगे। यहां तक क्लियर है? ठीक है सर। अब बताओ क्या हम एक बारह को कोई इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं क्या? डी आर आर आप अपने हिसाब से बताना, हमारा जो साल चल रहा है ना वो जनवरी से दिसंबर चल रहा है, तो अब मैं चाहता हूं कि मैं फटाफट से क्या बना लूं सर, डी आर आर बना लूं। तो आप कौन बच्चा बताएगा मुझे डी आर आर मैं किस डेट पे बना पाऊंगा, डी आर आर किस डेट पे बना पाऊंगा, बताइए फटाफट। मैं डी आर आर किस डेट पे बना पाऊंगा? जितने बच्चे लाइव में हैं बताएंगे मुझे मैं डी आर आर किस डेट पे बनाऊंगा। क्या इस साल मैं डी आर आर बनाने के लिए कैपेबल हूं स्टार्टिंग में? क्या इस साल मैं डी आर आर बनाने के लिए कैपेबल हूं? तो जवाब है सर इस साल कैसे बना सकते हो डी आर आर? हाँ, इस साल के एंड में बनाओगे तो एंड में पैसा निकालना है आपको, पैसा निकाल के डी आर आर में कितना पैसा निकालना है, मैंने ये फंड निकाल के बताया कि आपको हमेशा ये वैल्यू दी होगी और उससे पूरे फेस वैल्यू को मल्टीप्लाई आपको करके एक इंस्टॉलमेंट अमाउंट बन जाता है जो कि उसी के बराबर हो जाता है। तो सर हाँ बिल्कुल, तो हम अब जब इन्वेस्टमेंट करेंगे, इन्वेस्टमेंट की डेट बता दो सर, इकतीस बारह, ठीक है। और कहां से इन्वेस्टमेंट करोगे? बाय इन्वेस्टमेंट नहीं, सॉरी, पहले तो हम डीआरआर में पैसा ला रहे हैं, कहां से? सरप्लस। सरप्लस यानी स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस। कितना पैसा निकालेंगे सर? दो लाख तीस हजार एक सौ बीस, ठीक है, दो तीस। बताओ अब क्या ब्याज मिलेगा? इन्वेस्टमेंट भी हम इसी दिन कर देंगे उठा के, सेम डे पे इन्वेस्टमेंट भी कर देंगे। तो इन्वेस्टमेंट कैसे करना है आपको? बैंक से करना है इन्वेस्टमेंट, तो बैंक से पैसा जाएगा, क्योंकि जब आप इन्वेस्टमेंट करोगे तो एंट्री क्या होगा सर? इन्वेस्टमेंट टू बैंक। तो अब ये टू में जाना चाहिए, इन्वेस्टमेंट में टू बैंक लिखो, तो यहां क्या लिखेंगे? टू बैंक। कितने तारीख को किया ये भी करोगे, जिस दिन पैसा मिला उसी दिन तो करोगे, इकतीस बारह बारह को। कितने रुपए कर दिया आपने? दो सौ तीस। अब मजे की बात है ना, कई बार क्वेश्चन बोलता है कि आप जो इन्वेस्टमेंट करो ना वो इतने का मल्टीपल में कर दो, सौ के मल्टीपल में कर दो। तो मैं ऐसा करूंगा फिर ये सरप्लस तो निकाला, लेकिन इन्वेस्टमेंट दो तीस एक सौ बीस ना करके मैं सौ के मल्टीपल में देखा जाए तो दो तीस दो सौ कर दूं या दो तीस एक सौ कर दूं, यानी बीस तीस रुपए के बीच को छोड़ो, सौ के मल्टीपल में लेके चलो, ठीक है ना, वैसे बोला जा सकता है। सर फिर से हो गया है, बस दो से तीन दिन की दिक्कत ये है, मैं देख लेता हूँ वीडियो का।
एक बार आप ना रैम क्लियर करके और एक बार फिर से चालू करो, ठीक हो जाएगा। मेरे पास चल रही है वीडियो, ठीक है। नहीं तो फिर मैं जो आपके कंटेंट में रिकॉर्ड होता है वो तो बिल्कुल अच्छे से मिल जाएगा। मैं रिफ्रेश भी कर देता हूँ एक बार। अरे कहाँ पे पहुंच गए हम, डिलीट हो गया क्या? हम्म, पीछे आगे आ गया था। अच्छा कीबोर्ड यहाँ से कनेक्टेड है। नाउ आप चेक कर लिए, शायद ठीक हो जाए। तो अब मैं आ रहा था कहाँ, पॉइंट पे आ जाते हैं सर। मैंने कर दिया इन्वेस्टमेंट, ठीक है। मल्टीपल का मतलब समझा है, आगे क्वेश्चंस में आएगा भी। अब हम अकाउंट को क्लोज करेंगे, एक साल हो गया ना तो हर साल को क्लोज करेंगे। चलो क्लोज करते हैं अकाउंट को। अकाउंट को क्लोज करते हैं तो ये साल क्लोज कर दें, एक साल ये हो गया, चार सालों का बनाना है तो एक साल खत्म कर देते हैं। ये भाई साहब एक साल खत्म, तो ये कितने हो जाएंगे, दस लाख। ये कितने हो जाएंगे, अब debenture लाइबिलिटी है तो इसका क्या आ जाएगा, to balance, to balance CD आ जाएगा। किस डेट पे आएगा टू बैलेंस, ये आएगा इकतीस बारह को, क्योंकि सात के एंड में निकलेगा ना बारह। कितने आ जाएंगे सर, दस लाख आ गया। पहला साल खत्म हो गया इसका। चलो इसके लिए भी काम कर लो आप। यहाँ पे भी आपने क्या इस पे ब्याज मिलेगा क्या, इसी दिन पे ब्याज मिलेगा क्या मुझे, क्योंकि साल के एंड में ही इन्वेस्टमेंट किया तो अब एक आज ही इन्वेस्टमेंट किया, आज तो ब्याज नहीं मिलेगा, वो ब्याज मिलना अगले साल से चालू होगा। Two three zero one two zero, two three zero one two zero. अब ये बताओ यहाँ पे भी क्या आ जाएगा, to balance, to balance CD, ठीक है। अब यहाँ पे क्या आ जाएगा सर, कौन सी डेट पे आएगा सर, इकतीस बारह और बारह कितने, और एक सौ बीस। इसमें थोड़ा सा ये है कि मेहनत करना पड़ेगा आपको सर। इस अकाउंट के अंदर जो सीडी निकाला है इसको बीडी भी बना देते हैं। बीडी बना दो, कब बनेगा सर, एक एक तेरह, यही आएगा ना। और ये बाय।
बैलेंस बीडी। और सबसे पहले आप सभी बच्चों को एक रिकमेंडेशन देना चाहता हूं कि इसी क्वेश्चन को बिना देखे एक बार तो नोट करना है, फिर बिना देखे एक बार प्रैक्टिस, ताकि आपको अकाउंट पे हाथ एक रनिंग हो जाए कि भैया यही एंट्री यहाँ यहाँ मूव करता है, नहीं तो फिर दिक्कत हो जाती है। ठीक है, अब इसका भी बीडी बना ले, sinking fund का भी, अब इन्वेस्टमेंट का भी बीडी बना लेंगे। तो एक एक तेरह को by balance balance BD brought down, और कितने 230 120। अब इसको भी एक साल खत्म कर लेते हैं, ये लो इसको भी एक साल निपटा देते हैं। 230120, 230, देख रहे हो कितनी बार लिखना पड़ रहा है बस इसमें। अब एंड कब होगा सर? 31/12 को ही होगा। बाय बैलेंस सीडी, पहले तो ये बैंक से स्टार्ट हुआ, सीडी आ जाएगा ये 230 120 का आपके पास बैलेंस है, और यहाँ आएगा टू बैलेंस बीडी, यानी अब आपका इन्वेस्टमेंट हो चुका है 1/1/2013 को। पहला साल मैंने कंप्लीट कर लिया। किसी बच्चे को आ, सर कब तक ठीक होगा? मेरे पास डेट जो आया है ये आज है ट्यूसडे, 3 दिन और जोड़ दो ट्यूसडे में, यानी आपका सैटरडे से पहले पहले ठीक हो जाएगा। नहीं चल रहा, अब सर्वर एकदम से डाउन हो गया था, फिर मैं देखा तो मैं चल नहीं रहा था। चल रहा है आपके पास? हाँ लाइव में ही इस पे चल नहीं रहा है, यहाँ पे दिख रहा है मुझे। आवाज भी नहीं आ रही। मैं दोबारा रिफ्रेश करता हूँ फिर, और क्या करें, बड़ी दिक्कत है इसके अंदर। आज गूगल से परमिशन आ जाए बस। मैं तो लगातार क्लास लेता ही जा रहा हूँ, मैं रुकी नहीं रहा। आज तो मेरा टारगेट था कि 2 घंटे पूरी क्लास चलेगी। नहीं, एफ एफ आई का तो कर लिया था, अभी तो ये टारगेट था। एक मिनट रुक जाओ।
क्या पता वो दूसरे ऐप पे हो। अभी उससे बोल देना क्या है, उस पर जो दूसरे वाला एप्लीकेशन है, दूसरा सर्वर क्लास प्लस वाला, उस पर भी ना कॉस्ट के लिए लाइव लगा दे, मैं दोनों पे ही जाऊंगा। ये नहीं चल रहा भाई, सर्वर इनका गया। हाँ सिर्फ वो दिख रहा था। ये लगा दो, मैं तो लूंगा ही क्लास, तो लूंगा मैं क्लास, छुट्टी करके फायदा नहीं है ना, रिकॉर्ड तो होगा ही होगा। ऐप नहीं चल रही ना, इंटरनेट बच्चे बोल रहे हैं स्लो है, इंटरनेट तो अभी फास्ट कर देंगे। ये लो स्क्रीन यहीं पे भी कुछ नहीं है। बड़ा परेशान हो गया हूँ इससे ना, और बच्चे कितने परेशान हो रहे हैं पता नहीं। अब देखना सही हुआ, आ गई क्लास चल रही है या सिर्फ सिर्फ घूम ही रहा है? चलो चलो ठीक है, तो मैं फर्स्ट ईयर मैंने कर दिया, बाकी बीच में आपको रिकॉर्डिंग भी प्रॉपर मिल जाएगी। फर्स्ट ईयर बताओ, सबसे पहले मैं दोबारा रिपीट करता हूँ। फर्स्ट ईयर में क्या करा सर, debenture मैंने बेच दिया, यानी debenture इशू कर दिया, उसका सीडी बनाया, उसका बीडी बना दिया। सेम मैंने क्या करा सर, यहाँ पे ये ये अमाउंट कैसे आया दो तीस एक सौ बीस, पहले फिर से बता दूं सर, ये आपको हर बार देगा डिजिट और उस डिजिट से क्या करोगे आप मल्टीप्लाई, या फिर आपको इंस्टॉलमेंट हमेशा क्वेश्चन में गिवन होगा। सर अगर क्वेश्चन में ना गिवन हो तो हम कैसे निकालेंगे? ऐसा कोई भी फॉर्मूला, ऐसा कोई भी मेथड नहीं है कि आप ईएमआई निकाल लो, इसलिए हमेशा क्वेश्चन देगा ही देगा आपको इसके बारे में, ठीक है ना। इसके बाद सर पहले साल के अंदर हमने बैलेंस बीडी बना दिया, ठीक है। अब हम सेकंड सेकंड ईयर में है या फर्स्ट ईयर में बताओ? सेकंड ईयर में एंटर कर चुके हैं हम। अब सेकंड ईयर में फिर से हमें क्या करना होगा, फिर से इन्वेस्टमेंट करना होगा। तो सेकंड ईयर में जब हम इन्वेस्टमेंट करेंगे सर, तो बाय साइड में कितना इन्वेस्टमेंट करना है आपको, हर बार एक अमाउंट मिल गया था, तो हम बाय साइड में क्या करते हैं सर, बाय साइड में बताओ किस नाम से, सरप्लस। आप स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस कितने, 230 120, ठीक है। अब आपको इस साल इंटरेस्ट मिलेगा, इस साल। अब जब आप इन्वेस्टमेंट करने जाओगे यहाँ पे, तो सिर्फ ये अमाउंट इन्वेस्टमेंट नहीं करोगे, जो इसके ऊपर ब्याज मिला होगा, जो इसके ऊपर ब्याज मिला होगा उसको मिला के करोगे 230 120, यानी 230 120 पे सर कितना ब्याज मिला होगा, जितना क्वेश्चन ने बोला होगा। क्वेश्चन क्या कह रहा था आपको, इन्वेस्टमेंट पे कितना ब्याज मिलेगा, 5% का। इन्वेस्टमेंट पे कितने ब्याज मिलेगा, 5%। तो इसका हम 5% अगर निकालते हैं, कितने, दो सौ तीस, एक सौ बीस पे पांच परसेंट, तो पैंसठ सौ छह रुपए। ग्यारह हजार कैसे निकाला आपने? ये वाला तो इन्वेस्टमेंट आप इकतीस को कर रहे हो ना, इकतीस बारह को दो हजार तेरह में, तो इस पे तो ब्याज मिलेगा ही नहीं। ब्याज किस पे मिलेगा? जिस पे पूरा साल बीत गया होगा। समझो मेरी बात को। इंटरेस्ट किस पे मिलेगा आपको? जो बीत गया। तो ये इस वाले पे भी इंटरेस्ट मिलेगा आपको, किस वाले पे? इस पे। इस पे तो अभी मिल ही नहीं सकता, इस पे तो अगले साल मिलेगा। तो कितने? दो सौ तीस, एक सौ बीस पे कितना परसेंट? पांच परसेंट, हाँ ग्यारह पांच सौ छह। तो ग्यारह पांच सौ छह का आपका ब्याज मिलेगा। तो यहां लिख देंगे बाय इंटरेस्ट, बाय इंटरेस्ट ग्यारह पांच सौ छह। अब जो इन्वेस्टमेंट करोगे जाके टू बैंक से, अब टू बैंक से कब इन्वेस्टमेंट करोगे सर? आप लास्ट में इन्वेस्टमेंट करोगे इकतीस बारह दो हजार तेरह में ही। तो कितना इन्वेस्टमेंट करोगे? एक तो ये अमाउंट तो डालना ही है, और साथ के साथ ब्याज भी मिला के इन्वेस्टमेंट कर देंगे, समझ रहे हो बात को? तो प्लस में दो सौ तीस एक सौ बीस, two four one six two six. पहले ये बात समझो, ये बात बहुत बच्चों को नहीं समझ में आती। क्या ये बात समझ में आ रहा है कि मैंने क्या करा सर, पहले साल में ऐसा क्यों नहीं करा आपने? पहले साल में ब्याज ही नहीं मिलता क्योंकि लास्ट के एंड पे ही सारा काम किया। अब क्या हुआ आपके पास फिर सरप्लस डाला तो ब्याज किस पे मिला है? बच्चों की गलतफहमी होती है ब्याज इस पे मिला है। भैया ब्याज इस वाले पार्ट पे मिला है, जो इन्वेस्टमेंट करके बैठे थे उस पे पांच परसेंट मिला, और इन दोनों को इन दोनों को ऐड किया और जाके फिर से मैंने क्या कर दिया, इन्वेस्टमेंट कर दिया। दो साल खत्म हो गए, अब तो दूसरे साल में कुछ होना नहीं है, इन्वेस्टमेंट भी हो गया, ब्याज भी मिल गया। अब बस बैलेंस सीडी करना है सर। तो पहले हम इसको कर दे बैलेंस सीडी, यहाँ पे तो कुछ बैलेंस सीडी करने लायक बचा ही नहीं, ये तो दस लाख ही रहेगा क्योंकि दोबारा दोबारा इशू थोड़ी ना हो रहा है debenture हमारा, ये दस लाख ही बचेगा। बस हमारा लास्ट में आ जाएगा सर कब, इकतीस बारह को। इकतीस बारह को क्या बन जाएगा सर, टू बैलेंस सीडी, और कितना बनेगा, दस लाख। और सर ये इकतीस बारह दो हजार क्या आएगा सर, ये बारह तेरह चौदह आएगा। इकतीस बारह दो हजार चौदह को क्या आएगा sir, by balance, by balance CD. कितने का आ गया बैलेंस सीडी, और बीडी आएगा, बीडी आएगा, बीडी आएगा, बाय बैलेंस बीडी। कितने का आ गया बैलेंस बीडी सर, दस लाख का। यहां तक समझ में आई बात आपको? बाय बैलेंस बीडी आ गया दस लाख का। अब आ जाते हैं दूसरे साइड पे, दूसरे साइड का भी बैलेंसिंग आपको बैलेंसिंग फिगर मैं करने को दे रहा हूं, जल्दी जल्दी बता दो कितना कितना बैलेंसिंग आएगा, इसका टोटल करके बताओ, जल्दी जल्दी बैलेंसिंग फिगर आप बता दो मुझे। Four seven four seven one seven four six, four seven one seven four six, और ये बनेगा हमारा इकतीस बारह दो हजार तेरह को to balance four seven one seven four six, और फिर जाके ये बन जाएगा हमारा एक एक चौदह को, चौदह बनेगा तेरह बनेगा, ये बारह था, ये तेरह खत्म हुआ, फोर्टीन बनेगा। By balance BD four seven one seven four six. Sir इसका टोटल क्या होगा जल्दी बताओ, Four seven one, four seven one seven four six, four seven one seven four six. और बाई साइड में क्या लिखोगे, बाय बैलेंस। पहले ये सारे टॉपिक पता है ट्वेल्थ में हुआ करते थे, लेकिन ट्वेल्थ का सिलेबस इतना रद्दी बना दिया ना, अब सब काट पीट दिया, फिर भी बच्चे बोलते हैं सर अब क्या बहुत मुश्किल हो गया है। पहले ये सारे क्वेश्चन मैं अपने टाइम पे जब ट्वेल्थ में था तो ये हमारे टाइम पे था ट्वेल्थ के अंदर ये, और सीबीएसई की ही बात कर रहा हूं मैं ये। लेकिन अब काट दिया, बच्चों को ट्वेल्थ में तो मजा आ गया, लेकिन आगे फंस गए वो जाके, क्योंकि पढ़ना तो पड़ेगा ही होल लाइफ में। तो ट्वेल्थ में पढ़ा देते ना तो ज्यादा बढ़िया था। रीजन, ट्वेल्थ में आपकी पढ़ने की कैपेसिटी होती है वो ज्यादा होती है कंपेयर टू फर्स्ट ईयर में। तो ट्वेल्थ में पढ़ा देते तो ट्वेल्थ में अच्छे से पढ़ भी लेते और अच्छे से हो भी जाता। ठीक है, अब आ जाते हैं सर यहाँ पे, इसको बैलेंस बीडी बना दे। कब बना दे सर, एक एक दो हजार चौदह को to balance BD four seven one seven four six. ठीक है, अब बताइए यहां तक हर बच्चों को क्लियर है, यहां तक हर बच्चों को क्लियर है। अब बीस फिर से तीस, आ, कितने साल हो गए सर, तीन साल हो गए, तीसरे साल पे आ गए। अगर हम तीसरे साल के इन्वेस्टमेंट की बात करें, यहां तक पहले बता दो किसी को कोई डाउट है तो, यहां तक क्लियर है। अब हम अगेन इन्वेस्टमेंट करेंगे यहाँ पे। अब इन्वेस्टमेंट कब करें, दूसरे कलर से कर देते हैं, इस कलर से कर देते हैं। कब करेंगे सर, इकतीस बारह को एक इन्वेस्टमेंट जाएगा, बाय किस नाम से जाएगा, सरप्लस दो सौ तीस एक सौ बीस। अब जो बताओ मुझे इंटरेस्ट किस पे मिलेगा, इस वाले अमाउंट पे इंटरेस्ट तो इस पे मिलेगा क्योंकि पूरे साल तो ये पैसा चलेगा। अब इसके ऊपर इंटरेस्ट निकालो, बाय इंटरेस्ट कितने, twenty three fifty eight seven, ये इंटरेस्ट हो गया। कब मिलेगा सर, इकतीस बारह को। ठीक है, अब यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट करोगे आप, वो इन्वेस्टमेंट करोगे टू बैंक से। सर टू बैंक से इन्वेस्टमेंट कब करोगे सर, इकतीस बारह को करोगे। कितने का इन्वेस्टमेंट करोगे, क्या दो तीस एक सौ बीस करोगे या दो तीस एक सौ बीस प्लस इंटरेस्ट, प्लस में इंटरेस्ट। तो इंटरेस्ट जोड़ के कितना बन रहा है, दो तीस एक सौ बीस प्लस में इंटरेस्ट, बताओ जोड़ के क्या बन रहा है, जोड़ो, दो तीस एक सौ बीस प्लस तेईस five eighty seven, two fifty three seven zero seven, seven zero seven, समझे, ये बन रहा है। हमने इन्वेस्टमेंट कर दिया, यहाँ तक क्लियर है। आपको बनाना कब से कब तक था, एक बार दिमाग में लगा भी ले, दिमाग भी चला ले हम। सर दो हज़ार बारह बनना था, दो हज़ार तेरह बनना था, दो हज़ार चौदह बनना था और दो हज़ार पंद्रह, ये पूरा बनना है। जबकि हम कहाँ तक पहुंच चुके हैं सर, हमारी कहानी पहुंच चुकी है दो हज़ार चौदह तक, तो चौदह तक पहुंच ही चुकी है, तो इसको भी बंद कर दो, एक साल और बनाना पड़ेगा हमें।
टू बैलेंस, और ये आएगा इकतीस बारह चौदह, अपडेट आ गया एक एक पंद्रह, है ना, बाय बैलेंस बीडी और दैट इज टेन लाख। अब चलिए आ जाइए, इन सभी का भी टोटल कर लें हम, जल्दी जल्दी बताइए इसका टोटल होके क्या बनता है। अभी लिख देते हैं seven two five four five three. देखो सारी कैलकुलेशन आप कर रहे हो तो गलती होगी तो आपका माना जाएगा ये। Seven two five four five three. अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू बैलेंस, अब कब आएगा सर, इकतीस बारह चौदह। अब ये डेट आ जाएगा एक एक पंद्रह, ठीक है, बाय बैलेंस लास्ट ही साल है ये, seven two five four five three. Sir इसको भी बंद कर दें। मजे की बात ये दोनों क्या चलता है, एकदम सेम ही चल रहा होता है, है ना। चलो बस इसमें ब्याज व्याज नहीं है। टू सेवन और two seven two five four five three, सात लाख पच्चीस हजार चार सौ। बाय साइड में क्या आएगा, बाय बैलेंस सी डी सात लाख पच्चीस हजार इकतीस बारह एक एक पंद्रह, to balance C D sorry B D seven two five four. अब यहाँ तक किसी बच्चे को डाउट है, कुछ बच्चे इसको मिक्स ना करें, मैं इसको थोड़ा अलग कर देता हूँ इस अकाउंट को, कहीं सोचे ये अकाउंट सेम ही चल रहा है तो इसको थोड़ा अलग ले जाते हैं।
किसी स्टूडेंट को मैंने तीन साल कंप्लीट कर दिए, तीन साल तक हर बच्चे को समझ में आ गया, बता दो। कहानी क्या था? पहले साल कोई ब्याज मिलना नहीं था, दूसरे साल ब्याज के साथ इन्वेस्टमेंट किया, तीसरे साल आगे बढ़े। यहाँ तक देख लीजिए आप, एक बार क्वेश्चन पे भी नजर मार लीजिए, एक बार यहाँ तक भी हम तीन साल, बस लास्ट साल में क्या करना है, खत्म करना है। लास्ट साल में क्वेश्चन क्या कहता है, इन्वेस्टमेंट बेच देना। कब बेचना है इन्वेस्टमेंट? इकतीस दिसंबर दो हज़ार पंद्रह। जब इकतीस दिसंबर दो हज़ार पंद्रह को आप इन्वेस्टमेंट बेचोगे तो इन्वेस्टमेंट करोगे क्या दोबारा से? आप नहीं करोगे। तो लास्ट ईयर में तो इन्वेस्टमेंट करने का कोई चांस ही नहीं बन रहा है, वो तो सीधा का सीधा हम क्या करेंगे, बेच देंगे। पहले यहाँ तक देखो, पूरा क्वेश्चन एक बार पढ़ो कि इन्वेस्टमेंट भी बिक रहा है, ठीक है, और इन्वेस्टमेंट कितने का बिक रहा है, सात पच्चीस का बिक रहा है। मैं आगे बढ़ जाऊं, जितने भी स्टूडेंट हैं लाइव एक बार देख लीजिए इसमें तो सर, लेकिन इसमें सर कुछ बच्चे बोलेंगे ये तो दस लाख दस लाख घुमा रहे हो, भाई है ही दस लाख तो दस लाख दस लाख ही घूमेगा। लास्ट में पेमेंट हो जाएगा तो टू debenture होल्डर कर देंगे या फिर टू बैंक करके पेमेंट कर दो, सिंपल सी बात है आपको। यहां तक बता दो किसी का कोई डाउट है तो। बढ़ जाए आगे। चलो अब हम क्या करेंगे सर, फिर से साल के एंड में, अब देखो हमें ये तो साल का शुरू है, प्रॉफिट तो कमाएंगे, डीआरआर तो निकालेंगे, लेकिन उसको इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे। समझ में आई बात? डीआरआर तो बनाएंगे लेकिन इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे। तो मैं थोड़ा सा और साइज स्मॉल करके सही से बता दूं, लास्ट ही ईयर है ये। चलो सर डीआरआर कब बनाओगे? इकतीस बारह पंद्रह में, इकतीस बारह पंद्रह में। सर डीआरआर यानी बाय सरप्लस ले जाओगे, कितने हैं? तीन सौ बीस, एक सौ बीस। क्या इंटरेस्ट मिलेगा इस साल? मिलेगा ना इंटरेस्ट? हाँ, दो सौ तीस, एक सौ बीस। क्या इस साल ब्याज मिलेगा? बिल्कुल, आपने इन्वेस्टमेंट करा है, इत-, इतनी इन्वेस्टमेंट एक तारीख को है, इन्वेस्टमेंट बेचने कब जा रहे हो? इकतीस दिसंबर को, तो पूरे साल जो रहा है जिसके पास भी आपने इन्वेस्टमेंट किया वो ब्याज तो देगा ही। तो कितना ब्याज देगा वो? कितने? थ्री सिक्स टू सेवन, पॉइंट को हटा देना, पॉइंट को इग्नोर करो, ठीक है, समझ में आई बात? ये हो गया। अब क्या हम फिर से इन दोनों को जोड़ के इन्वेस्टमेंट कर देते हैं अगर इकतीस दिसंबर को, तो फायदा तो है ही नहीं, क्योंकि इस पे तो ब्याज मिलेगा नहीं, तो इन्वेस्टमेंट भी नहीं करेंगे। सीधा क्वेश्चन ने बोला इसको बेच दो इकतीस बारह को, तो भाई बेच देते हैं। बेचेंगे तो बैंक में पैसा आएगा ना। बैंक से क्वेश्चन क्या बोल रहा था, कितने का बेच दो आप? क्वेश्चन कह रहा था सात पच्चीस का बेच दो इसको, तो लो जी सात पच्चीस का बेच देते हैं। अब जब बेचेंगे ना तो हमारा या तो फायदा हो जाएगा या फिर क्या होगा, लॉस होगा। तो आप देखो यहाँ पे सात पच्चीस तो इधर आ रहा है, यानी था इन्वेस्टमेंट इतने का और बिका इतने का। तो आप मुझे बताओ, सभी बच्चे कमेंट में भी बताना कि आपका बेनिफिट हो रहा है इन्वेस्टमेंट को बेचने में या नुकसान हो रहा है, क्या हो रहा है यहाँ पे, क्योंकि ये है हमारा बाय। अब लॉस जो होगा, क्योंकि आप इन्वेस्टमेंट sinking fund से कर रहे थे तो लॉस को भी sinking fund में डाल दो। सीखने वाली बात एक आपको समझ में, फोर फाइव थ्री लॉस कहां जाएगा, sinking fund में। आप sinking fund में जो लॉस जाएगा तो बाय में है, और अगर sinking fund में इसको क्रॉस ट्रांसफर करें तो किस साइड आ जाएगा, टू में आ जाएगा। लॉस ऑन, लॉस ऑन, अब लॉस ऑन इन्वेस्टमेंट वैसे टेक्निकली देखा जाए तो गलत शब्द है, क्योंकि आप जिस अकाउंट से लाते हो उस अकाउंट का नाम लिखना चाहिए, हमें इन्वेस्टमेंट अकाउंट लिखना चाहिए। फोर फाइव थ्री किस डेट पे लॉस हुआ सर, इकतीस बारह पंद्रह को, ठीक है। अब हम टोटल करेंगे, जब भी टोटल करेंगे, अब लास्ट में आपको याद होगा जब इन, इन हमारा debenture रिडीम हो जाता था तो डीआरआर को क्या करते थे बताओ, जनरल रिजर्व में ट्रांसफर करते थे। अब टोटल कर लेंगे, जो बैलेंसिंग फिगर निकलेगा उसको जनरल रिजर्व में हम डाल के मैच कर देंगे, ठीक है ना। जो भी बैलेंसिंग फिगर निकलेगा उसको जनरल रिजर्व में डाल के मैच कर देंगे। तो निकालते हैं सात कितने, नाइन नाइन एट फोर सिक्स। तो आप देखो को नियर बाय दस लाख के आसपास हमें फंड मिल गया। हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं होता, कई बार थोड़े बहुत कम पड़ जाते हैं हमारे पैसे, लेकिन ब्याज वगैरह लगा के नियर बाय आपको मिल जाता है। कितने मिल गए आपको, नाइन नाइन वन एट, और यहाँ पे जो भी पैसा बचा डाल दो जनरल रिजर्व में, जनरल रिजर्व में इकतीस बारह पंद्रह, कितने नाइन नाइन वन थ्री लीजिए जी। इसके आगे कोई बैलेंस शीट जाएगा नहीं, क्योंकि debenture क्या हो गया, रिडीम हो गया, ये भी बिक गया, ये भी बिक गया। अब भैया debenture होल्डर क्या करेगा, पेमेंट करो किसको, debenture होल्डर को दस लाख। क्या debenture होल्डर का दस लाख पेमेंट हो गया अभी? मेरे शब्दों पे जाना, क्या मैंने debenture होल्डर को पेमेंट कर दिया है? जवाब नहीं। अगर debenture होल्डर को पेमेंट करोगे तो एंट्री क्या बनती है आपकी, debenture होल्डर टू बैंक। अगर मैं आपसे पूछूं चलो debenture होल्डर अकाउंट भी बनाओ, अगर मैं आपसे बोलूं debenture होल्डर अकाउंट भी बनाओ, तो आपका सिंपली क्या होगा, आप ध्यान से सुनना, और इसको मैं कह रहा हूं कि इसको बार बार देखना पड़ेगा आपको। अगर आप बोलते हो सर debenture होल्डर अकाउंट भी बनाओ, तो लो जी debenture होल्डर की एक बार जनरल एंट्री कर देंगे और उसकी हम पोस्टिंग करके फटाफट से दिखा देंगे।
लो जी debenture holder account, debenture holder, तो आपको याद है debenture में से debenture होल्डर निकला ना, एंट्री पोस्टिंग क्या करते हो, दो एंट्री बनती है, मैं यही करके दिखाता हूँ साथ में, आप पोस्टिंग करना। एक बनता है हमारा सिक्स परसेंट या एट परसेंट जो भी है debenture टू debenture होल्डर। अगली एंट्री क्या करते हैं, debenture होल्डर टू बैंक। आप इसकी पोस्टिंग कर दो, कौन से अकाउंट में कर रहे हैं, debenture होल्डर, तो debenture होल्डर टू में है तो क्या जाएगा हमारा, debenture होल्डर में जाके बाय सिक्स परसेंट, मेरे सवाल में दस लाख है क्योंकि सेम ही डे पे होगा ये दोनों एंट्री, याद होगा आपको जिस दिन ड्यू हुआ उसी दिन पेमेंट, तो सेम डे पे इकतीस बारह को ये एंट्री करेंगे, क्या कर देंगे टू बैंक। लो जी आपने debenture होल्डर अकाउंट भी बनाना सीख लिया। ये कितने साल तक बनेगा भैया, एक ही बार पेमेंट होगा तो एक ही बार बनेगा ना। debenture होल्डर कितने टाइम का बनेगा, एक ही बार बनना है, क्योंकि पेमेंट चार बार थोड़ी करेंगे, पेमेंट हम एक बार करेंगे तो एक ही बार होगा। अब मैंने देखो यहाँ पे स्टार्टिंग में आपको बताया था कि सर कितने अकाउंटों से हमारा पाला पड़ सकता है, तो वो बैंक से पेमेंट हो रहा है। देखो एक है redemption sinking fund, DRR profit का हिस्सा है वो बनाना और पेमेंट करना बैंक का काम है, दोनों चीजें अलग है। अब देखो हमने डीआरआई अकाउंट बना, डीआरआर, डीआरआर अकाउंट बनाना सीख लिया, डीआरआई भी सीख लिया, वही इन्वेस्टमेंट ही डीआरआई है, है ना। इसके बाद हमने क्या अकाउंट बनाना सीख लिया, debenture. इसके बाद कौन सा सीख लिया अभी, debenture होल्डर। एक इंटरेस्ट अकाउंट बनाना सीखना, तो मैं अगर आपको इंटरेस्ट की एंट्री भी बोल दूं तो कोई बड़ी बात नहीं है, फटाफट से इंटरेस्ट की एंट्री कर दोगे। अभी इंटरेस्ट कौन से वाला है, ये ये इंटरेस्ट अभी आपने जो देखा है क्वेश्चन में वो कौन से वाला है, आपने क्या debenture पे इंटरेस्ट कितना पेमेंट करना है उसकी कोई भी एंट्री करी नहीं करी, आपने जो इन्वेस्टमेंट किया उसकी एंट्री इंटरेस्ट की कर रहे थे आप, है कि नहीं। तो आप जब उसकी एंट्री इंटरेस्ट की कर रहे थे तो आप देखिए आप क्या कर रहे थे वहां पे, जब इंटरेस्ट की एंट्री कर रहे थे तो आपके यहाँ पे हमेशा इंटरेस्ट आ रहा है, कहां से इंटरेस्ट आ रहा है, sinking fund में, और दूसरा इंटरेस्ट आपका इन्वेस्टमेंट के थ्रू आ रहा है हमारा। तो एंट्री क्या बन जाता है हमारा, sinking fund और बाय। तो अगर मैं इंटरेस्ट अकाउंट बनाऊंगा तो इंटरेस्ट अकाउंट में जाके क्या लिखूंगा, बाय sinking fund, और टू में बैंक से पैसा आ जाएगा, फिर sinking fund, फिर टू में बैंक से पैसा आ जाएगा। अगर बोला जाएगा, इस क्वेश्चन में नहीं बोला गया तो अभी मैं नहीं कर रहा, बाकी आगे आएगा हमारा। बैंक अकाउंट बनाने को बोल दिया सर इसने बैंक अकाउंट, तो बैंक अकाउंट जितनी बार आपने पेमेंट जो जो किया होगा उसे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दोगे। तो सर कौन कौन सा है, शुरुआत यहां से होता है बैंक, एक तो ये जाएगा बैंक में, किस साइड जाएगा, बैंक में टू साइड में जाएगा, पैसा आया है। और कहां जाएगा सर बैंक, यहां कहीं भी बैंक आपको दूर दूर तक नजर नहीं आएगा। एक ये, इसका मतलब बैंक से पैसा गया है, ये बाय में जाएगा, फिर बाय में जाएगा, ये बाय में जाएगा, ये बाय में जाएगा। सर एक और एंट्री बैंक्स वाली करिए, कौन सी एंट्री करिए, यहाँ बैंक से पेमेंट किया है और ये भी बाय में चला जाएगा, और दोनों साइड हमारा बैंक अकाउंट क्या हो जाएगा, मैच हो जाएगा, या जो भी बैलेंस आएगा बैलेंस सीडी के नाम से एंट्री कर देंगे। यहां तक सभी बच्चों को क्लियर है?
तो ये था हमारा, अभी हमने बस इसमें तीन अकाउंट नहीं बनाया, एक इंटरेस्ट जो देने वाला है और एक इंटरेस्ट जो लेने वाला है और एक बैंक अकाउंट की छोटी सी एंट्री। अगर बैंक अकाउंट की मैं एंट्री बोलूं तो आप कर सकते हो। मैं अगर इसी क्वेश्चन में बैंक अकाउंट की एंट्री करूं तो देखो मैं फटाफट सिर्फ एंट्री करके दिखा रहा हूं बिल्कुल फॉर्मेट में, क्योंकि सवाल की जरूरत नीड नहीं है, तो मैं इसलिए बस बस जस्ट एक मैं आप करके दिखा रहा हूं, आपको याद आ जाएगा कि अच्छा ऐसे ऐसे होगा। पहली एंट्री बैंक। अब बैंक अकाउंट बनाने का मतलब ऐसा नहीं है कि जनरल एंट्री नहीं करना, वो शेयर्स में होता है, यहाँ नहीं होता। सबसे पहले तो आपको क्या आ जाएगा, debenture से पैसा आया सिक्स परसेंट debenture, यानी जहां जहां से पैसा आएगा इधर आ जाएगा बैंक अकाउंट में, और जहां जहां से पैसा जाएगा इधर आ जाएगा। कितने आए, दस लाख आ गए। उसके बाद आपने इन्वेस्टमेंट किया पहला, तो बाय बैंक आपका इन्वेस्टमेंट चला जाएगा, ठीक है। कितना इन्वेस्टमेंट किया था आपने, दो तीस एक बीस। इसके बाद फिर क्या करा आपने सर, फिर इन्वेस्टमेंट किया दोबारा, लेकिन इस बार इन्वेस्टमेंट के साथ साथ आपके पास पहले इंटरेस्ट भी आया। याद होगा इंटरेस्ट आया था, कहां से इंटरेस्ट आया था, इन्वेस्टमेंट से ही आया था इंटरेस्ट, इन्वेस्टमेंट से ही इंटरेस्ट आया था। कितना आया था, ग्यारह पांच सौ छह ब्याज आया, और फिर आपने क्या करा, इन्वेस्टमेंट कर दिया। अब ग्यारह पांच सौ छह और दो तीस एक सौ बीस मिला के कर दिया था, जो कि आया था दो छियालीस समथिंग आ गया था, मैं एक रफली बता रहा हूं। फिर से आपको ब्याज का पैसा मिला जितना भी आया, फिर आपने इन्वेस्टमेंट कर दिया, दो तिरपन समथिंग का कुछ हुआ था हमारा। उसके बाद फिर आपने क्या करा, debenture होल्डर का पेमेंट कर दिया, debenture होल्डर का पेमेंट हो गया, और इन्वेस्टमेंट बेचने के बाद पैसा आ गया, तो टू इन्वेस्टमेंट बेचने के बाद पैसा आ गया। तो इसी तरीके से हमारा ये बैंक अकाउंट बन जाता है। लेकिन जनरली ये बैंक अकाउंट कितने साल का हो गया, चार साल का। एग्जामिनर बोलेगा एक साल का बनाओ, तो एक साल का कौन सा, जिस साल फाइनल पेमेंट हो रहा है। तो हमें कौन सी एंट्री बनानी पड़ेगी, एक तो debenture होल्डर की पेमेंट, एक इन्वेस्टमेंट बेचने की, और एक उसका ब्याज का। लास्ट में वैसे तो ब्याज का काम होता ही नहीं है, तो सिर्फ एक साल का बनाना पड़ेगा। लेकिन उस क्वेश्चन के अंदर आपको बैंक अकाउंट का बैलेंस भी देगा एग्जामिनर, तब बना पाएंगे हम, ठीक है ना, नहीं तो हम नहीं बना पाएंगे, ठीक है। तो बैंक अकाउंट अभी आने वाला है, सवाल देखेंगे हम अगला। अगर सवाल देखो तो यहाँ पे बोला हुआ है, इस सवाल को जब हम करेंगे तो क्या बोला गया है कि क्या क्या बनाना है sir. Ignore the tax on debenture, show ten percent debenture account बनाओ, sinking fund अकाउंट बनाओ, sinking fund इन्वेस्टमेंट बनाओ, एंड बैंक अकाउंट बनाओ, books of the company and bank account, and give also complete journal entry. और सर इसमें जर्नल एंट्री भी देना है। तो अब यहाँ पे देखा जाए तो सर वो जो रुपए से मल्टीप्लाई करते थे वो वाला देखें कहाँ है, तो देखो ये वाला दिख जाएगा अमाउंट। सर debenture कितने का है आपका सर, दस लाख का। दस लाख को इससे मल्टीप्लाई करोगे तो हर साल का क्या निकल के आ जाएगा आपका, ईएमआई, जो कि हमने निकाला था, ठीक है। तो इसके अंदर जर्नल एंट्री भी करना है। तो ये वाला क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं, मैं कराऊंगा इसको, लेकिन अभी आपको मैं होमवर्क दे के चल रहा हूं ताकि आप इसको अच्छे से कर पाओ। मैं कराऊंगा लेकिन अभी मैं होमवर्क दे के चल रहा हूं आपको।
बताइए कोई डाउट? तो एक बार इसको देखना चाहते हैं देख लीजिए, कोई डाउट है क्वेश्चंस को पढ़ लीजिए, क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हमने इसमें एक से सवा घंटा इन्वेस्ट किया है तो आपको आना चाहिए। अभी आपका क्या काम होगा इसमें, सिर्फ ओनली वन वर्क होगा आपका इसमें, और वो भी क्या, आपको यही क्वेश्चन दोबारा करना है। एक बार तो नोटिंग करोगे, बिना देखे दोबारा करना है, तब आपको जाके ये समझ में आएगा। अभी पहली क्लास में इसके अंदर आप ज्यादा कुछ नहीं समझोगे, इसके अंदर मैं एक और क्वेश्चन करा दूं फिर पजल हो जाओगे। पहली क्लास में आप समझोगे अच्छा ये पैसा इधर जा रहा है, इधर बैलेंस सीडी बन रहा है, इसको इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, फिर ऐसे बन रहा है, ऐसे बन रहा है, लास्ट में अगर इस क्वेश्चन को आप हंड्रेड परसेंट बिना देखे बहुत क्विकली सब कुछ समझ के कर पाते हो, फिर आगे sinking fund आपके लिए क्या हो जाएगा, आसान। अगर आपने इग्नोर कर दिया, यार समझ में आ गया छोड़ देते हैं, तो अगला sinking fund का क्वेश्चन समझ में नहीं आएगा, क्योंकि इसमें दो तीन कॉन्सेप्ट और ऐड होने वाले हैं, ये मैं पहले बता दूं आपको। बताइए किसी बच्चे का कोई डाउट?